Jio Finance का share price अभी अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है और अभी कंपनी का मार्केट कैपिटल दो लाख करोड़ रुपए का हो चुका है। तो क्या अभी हमें Jio Finance के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए? सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलेगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मुझे फॉलो कर लेना अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हो। डिस्क्लेमर के लिए मैं आपको पहले ही बता दूं, इस वीडियो के जरिए मैं आपको कोई भी बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं देना चाहता, बस मैं आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा हूं ताकि आपकी रिसर्च में और वैल्यू ऐड कर सकूं। कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लीजिए और केवल ये वीडियो देखकर कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन मत लीजिए। बेसिकली Jio Financial ये एक होल्डिंग कंपनी है जो अपनी सब्सिडरीज के जरिए फाइनेंशियल सर्विसेज बिजनेस के अंदर ऑपरेट करती है। तो इनकी टोटल छह सब्सिडरीज है जो अलग-अलग डोमेन्स के अंदर काम करती है, जैसे कि broking, insurance, payment solutions, payments bank etcetera etcetera. लेकिन इन सभी सब्सिडरीज का काम क्या है? फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करना। पहले ऐसा कहा जाता था कि Jio Financial बहुत ज्यादा ओवर वैल्यूड स्टॉक है, तो ये एक सही बात थी। तभी कंपनी का बिजनेस पूरी तरह से रोल आउट नहीं हुआ था, पूरी तरह से ये शुरू नहीं हुआ था और इसी वजह से कंपनी की सेल्स ये काफी लो थी और पी रेशो ये काफी ज्यादा बढ़ गया था टिल 8000। बट अभी यहाँ पर कंपनी के अंदर कुछ अच्छी डेवलपमेंट्स हुई है इन एफ वाई ट्वेंटी फोर और यही, अ, कंपनी की बुक्स के अंदर रिफ्लेक्ट होती जा रही है। सो एफ वाई ट्वेंटी फोर के फर्स्ट हाफ में यानी पहले छह महीनों में ही कंपनी ने 1022 करोड़ रुपए की सेल्स जनरेट करी है, जो इससे पहले एनुअली यानी 12 महीनों में 400 करोड़ एंड 600 करोड़ के करीब हुआ करती थी। और वहीं पर नेट प्रॉफिट की बात करें तो पहले 6 महीनों में कंपनी ने 1000 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट रिकॉर्ड किया है। इसके कारण कंपनी का अर्निंग्स पर शेयर हो जाता है 1.6 का and earnings per share and current share price को कंसिडर करके अगर हम प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो निकालें तो ये निकल कर आता है 200 के करीब। सो इस डेवलपमेंट के कारण कंपनी का जो प्रीवियस पी रेशियो जो 8000 के करीब था, अब ये नीचे गिरकर 200 पर आ चुका है। हालांकि ये स्टॉक अभी भी बहुत ज्यादा ओवर वैल्यूड है, लेकिन 8000 के पी रेशियो के सामने अभी स्टॉक का पी रेशियो ये 200 का हो चुका है और ये एक अच्छी बात है। नेक्स्ट है कंपनी का मार्केट कैपिटल जो है 2000 करोड़ रुपए पर। कंपनी का share price चल रहा है 328 रुपीस के आसपास एंड वहीं पर इसका बुक वैल्यू है 182 रुपीस पर। मोस्ट इंपॉर्टेंटली इस कंपनी का प्राइस टू बुक वैल्यू ये 1.8 पर चल रहा है, यानी बुक वैल्यू के मुकाबले स्टॉक प्राइस कितना ज्यादा टाइम्स ट्रेड कर रहा है। अगर आप इसे बजाज फाइनेंस के साथ कंपेयर करो तो बजाज फाइनेंस ये 5 times to book value trade कर रहा है। तो इस कंपैरिजन में Jio Financial का प्राइस टू बुक वैल्यू ये बजाज फाइनेंस से कम है, जो कि अच्छी बात है। तो दोस्तों अभी आपको मोटा भाई का ये शेयर काफी ज्यादा ओवर वैल्यूड लग रहा होगा एंड डेफिनेटली 200 के पी रेशियो पर अगर स्टॉक ट्रेड कर रहा है तो ये ओवर वैल्यूड है। बट इस कंपनी के जो फ्यूचर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स है ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है और इसकी इंफॉर्मेशन भी काफी अच्छी है, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो अभी मैं आपको Jio Financial का एनबीएफसी बिजनेस एकदम सिंपल भाषा में एक्सप्लेन करता हूँ।
reliance रिटेल की पहले बात कर लेते हैं। So Reliance retail consumer durables की सेलिंग करती है, तो इसके लिए कंपनी को स्टोर सेटअप करना पड़ता है, स्टोर की लैंड या फिर रेंट देखनी पड़ती है, मैन पावर लानी पड़ती है, इसके बाद में इन्वेंट्री जमा करनी पड़ती है और इन्हें लॉजिस्टिक्स के खर्चे भी उठाने पड़ते हैं। इतनी सारी मेहनत करने के बाद कंपनी हार्डली 15 से 20% के मार्जिन कमा पाती है। और वहीं पर एक एनबीएफसी कंपनी आ जाती है लाइक बजाज फाइनेंस या फिर टाटा कैपिटल हो गया। ये इन रिटेल कंपनीज के साथ कोलैबोरेशन में काम करती है। ये ज़्यादा खर्चा नहीं करते, बस एक बंदा बिठा देते हैं इन retail stores के अंदर। एंड जो कंज्यूमर्स ये जो बड़े बड़े प्रोडक्ट्स बाय करते हैं जैसे कि एसी, टीवी, फ्रिज हो गया, इन्हें बाय करने के लिए ये कंज्यूमर्स को लोन प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पर एनबीएफसी कंपनी का खर्चा ये बहुत मिनिमम हो जाता है और इसी के साथ ये अपने प्रोडक्ट सेल कर पाते हैं। और ये बहुत सारी ऑफर्स भी देते हैं कंज्यूमर्स को, लाइक नो कॉस्ट ईएमआई की सर्विसेज ये प्रोवाइड करते हैं और बहुत ही कम इंटरेस्ट पर ये लोन्स भी प्रोवाइड करते हैं। तो एनबीएफसी कंपनी को ना ही कोई स्टोर सेटअप करना पड़ता है, ना ही कोई इन्वेंट्री मैनेज करनी पड़ती है और लॉजिस्टिक्स का कोई खर्चा उन्हें नहीं आता। उन्हें बस कंज्यूमर्स को फाइनेंस करना है, उन्हें लोन प्रोवाइड करना है। और यही लोन्स प्रोवाइड करके ये एनबीएफसी कंपनी जो है ये आसानी से 25 से 30% के रिटर्न्स कमा लेती है अपने कैपिटल के ऊपर। ये कंपनीज डायरेक्टली टाई अप करती है with the retail stores and the manufacturers और यहाँ पर भी इन्हें काफी अच्छे डिस्काउंट्स मिल जाते हैं ऑन द प्रोडक्ट्स. तो यही डिस्काउंट्स जो होते हैं वहां से ये कंपनीज कमाती है और अपने जो कस्टमर्स होते हैं उन्हें नो कॉस्ट ईएमआई की जो ऑफर्स होती है ये देकर ये काफी अच्छे पैसे बना लेते हैं। नेक्स्ट है Jio payment solution and Jio payments bank. तो यहाँ पर ये कंपनी इन डायरेक्ट कंपटीशन आ जाती है with companies like Paytm, Razorpay, PhonePe etcetera etcetera. अगर हम पेमेंट गेटवे मार्केट की बात करें तो ये बहुत तेजी से ग्रो हो रहा है एट 22% सीएजीआर और ये 26 बिलियन डॉलर्स से बढ़कर अभी 132 बिलियन डॉलर्स का हो चुका है। और इंडिया का डिजिटल पेमेंट्स मार्केट जो है ये अगले 2-3 वर्षों में 3 गुना बड़ा हो सकता है from 3 billion dollars to 10 billion dollars. So digital payments ये इंडिया के अंदर बहुत तेजी से बढ़ती आई है and Jio payments bank basically Paytm payments bank जैसे ही बिजनेस के अंदर काम करने वाला है। सो Paytm Payments बैंक क्या बिजनेस कर रहा था इसके बारे में मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया, वो आप जरूर जाकर देखिए। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा और इधर यहाँ पर आपको स्क्रीन पर भी वो दिख जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर इनका asset management business. So asset management के लिए Jio Financial ने एक जॉइंट वेंचर किया है with the BlackRock. BlackRock ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट असेट मैनेजमेंट कंपनी है with the assets under management of 9 trillion dollars. तो ब्लैक रॉक ये इस बिजनेस के अंदर बहुत लंबे समय से है और ये जो एक जॉइंट वेंचर है ये Jio Financial के लिए काफी विन विन सिचुएशन साबित हो सकती है। सो ब्लैक रॉक ये इंडिया में लार्जेस्ट कमर्शियल प्रॉपर्टी ओनर भी है और इनकी काफी सारी इन्वेस्टमेंट्स ये इंडिया के अंदर लगी हुई है और अभी ये एएमसी बिजनेस के अंदर भी एंटर कर रहे हैं with the Jio financial services limited. तो यहाँ पर ये कंपनी म्यूचुअल फंड बिजनेस के अंदर एंटर कर रही है और ये डायरेक्ट कंपटीशन के अंदर होंगे with H D F C A M C, Nippon asset management, Aditya Birla Sun Life A M C etcetera etcetera. India का म्यूचुअल फंड मार्केट ये बहुत तेजी से ग्रो हो रहा है और अगर हम एस आई पी इनफ्लोज की बात करें तो एवरी मंथ पंद्रह हजार करोड़ से भी ज्यादा के एस आई पी इनफ्लोज आ रहे हैं। और वहीं पर अगर हम इंडियन म्यूचुअल फंड्स के टोटल ए यू एम की बात करें तो ये पचास लाख करोड़ का हो चुका है और अगले सात सालों में ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि ये डबल हो सकता है। So Indian mutual fund business के लिए काफी अच्छे ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स है और ये एक काफी प्रॉफिटेबल बिजनेस हो सकता है Jio Financial के लिए। सो Jio Finance बहुत तरह तरह के बिजनेसेस में एंटर कर रहा है और यहाँ पर ये फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है। नेक्स्ट है यहाँ पर जियो फाइनेंशियल ब्रोकिंग लिमिटेड। तो यहाँ पर ये कंपनी इन डायरेक्ट कंपटीशन रहेगी with Zerodha and Angel One और ये ब्रोकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करेगी इनटू द स्टॉक मार्केट। तो आप सभी को पता होगा आफ्टर 2020 इंडिया में नंबर ऑफ डीमैट अकाउंट्स ये कितने तेजी से ग्रो हुए हैं और आगे चलकर ये और भी ज्यादा बढ़ सकते हैं, क्योंकि अभी तक भी इंडिया एक अंडर पेनिट्रेटेड मार्केट है इनटू द स्टॉक मार्केट और बहुत सारे इन्वेस्टर्स, नए इन्वेस्टर्स यहाँ पर एंटर करना चाहते हैं इस मार्केट में। तो ये काफी अच्छे ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स इस कंपनी को यहाँ पर प्रोवाइड करता है। And last but not the least Jio insurance business. तो यहाँ पर मुझे लगता है ये एक इंश्योरेंस कंपनी तो चालू नहीं कर रहे, बट ये एक एग्रीगेटर का काम करेंगे like Policy Bazaar and Indian insurance market again एक अंडर पेनिट्रेटेड मार्केट है और यहाँ पर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स ये काफी ज्यादा हाई है एंड इन फ्यूचर ये एक इंश्योरेंस कंपनी शुरू करने के बारे में भी सोच सकते हैं, क्योंकि जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया ये एक, अ, सी आई सी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, यानी एक कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी के लिए अप्लाई कर रहे हैं और आगे चलकर ये जो इन्वेस्टमेंट्स है ये यूज करके ये एक इंश्योरेंस कंपनी भी शुरू कर सकते हैं। अभी तक इन्होंने ऐसा कोई डिस्क्लोजर नहीं दिया है, बट यहाँ पर ये एग्रीगेटर का काम कर रहे हैं। तो अगर मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल दूं तो बर्कशायर हैथवे ये एक कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी है जहां पर इनकी इन्वेस्टमेंट की बैकिंग इनके पास है और इसी के साथ ये इंश्योरेंस के बिजनेस में भी एंटर कर चुके हैं और इंश्योरेंस बिजनेस ये काफी अच्छे तरीके से रन कर रहे हैं। तो इसी रास्ते पर Jio Finance कहीं ना कहीं पर जाता हुआ नजर आ रहा है एंड इन फ्यूचर ऐसा हो सकता है कि एक इंश्योरेंस कंपनी के साथ टाई अप कर ले या फिर खुद की अपनी एक इंश्योरेंस कंपनी शुरू कर ले। लेकिन फिलहाल के लिए ऐसा लग रहा है ये इंश्योरेंस कंपनीज के साथ पार्टनर करेंगे उनकी इंश्योरेंस पॉलिसी सेल करने के लिए, like H D F C life हो गया, I C I C I Prudential life हो गया या फिर मैक्स लाइफ इंश्योरेंस हो गया। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि Jio Financial जो है ये काफी सारे ग्रोथ वाले बिजनेसेस के अंदर एंटर कर रहा है और एट अ टाइम ये बहुत सारी नई नई चीजें कर रहा है like Paytm, Policy Bazaar etcetera etcetera. तो पेटीएम तो एक स्टार्टअप कंपनी है backed with lot of private investors, but Jio Financial जो है ये एक स्ट्रॉन्ग कंपनी है with the backing of India's largest businessman Mukesh Ambani.
एंड Jio Financial के पास reliance इंडस्ट्रीज के कुछ शेयर्स है, सिक्स परसेंट शेयर्स ये ओन करते हैं reliance इंडस्ट्रीज के, जिसकी वैल्यू हो जाती है एक लाख करोड़ रुपए की। तो अगर पेटीएम जैसी कोई स्टार्टअप कंपनीज है फंडेड बाय वीसीज, अगर वो एक लाख करोड़ का वैल्यूएशन ले सकती है तो डेफिनेटली Jio Financial जिसके पास एक लाख करोड़ रुपए के शेयर्स ऑलरेडी है, ये दो लाख करोड़ का वैल्यूएशन डेफिनेटली डिजर्व करती है। और जिस तरह के ये बिजनेस परफॉर्मेंस आगे चलकर दिखा सकती है, यहाँ पर ये और भी ज्यादा वैल्यूएशन डिजर्व कर सकती है। बट फिलहाल के लिए कंपनी की जो सेल्स नंबर्स है ये अगले दो तीन क्वार्टर्स के लिए हमें इन पर ध्यान रखना है और देखना है कि ये कंपनी कैसा परफॉर्म करती है, और आगे हम अपना डिसीजन ले सकते हैं कि आपको इस स्टॉक में long term इन्वेस्ट करना है या फिर शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है। मेरे ओपिनियन में अगर आप इस स्टॉक के अंदर केवल शॉर्ट टर्म फ्लक्चुएशन के लिए एंटर करना चाहते हो तो मैं आपको कहूंगा कि आप इस स्टॉक को अवॉइड कीजिए, इससे आप दूर रहिए। लेकिन अगर आप लंबा खेलना चाहते हो, आप सोच रहे हो कि अगले पाँच छः सालों के लिए आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हो, तो डेफिनेटली ये एक अच्छा पिक हो सकता है। इसके ऊपर आप अपनी रिसर्च कर सकते हो और फिर डिसाइड कर सकते हो आपको इसमें इन्वेस्ट करना है या नहीं। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काम कर रहा होगा और काफी अच्छी इंसाइटफुल इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो से मिली होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक जरूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।